मनीष सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिलने के बाद bjp सांसद बांसुरी स्वराज ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि यह सिसोदिया का आठवां प्रयास था। इससे पहले उनकी याचिका सात बार खारिज कर दी गई थी। उनकी याचिका पूरी तरह से देरी पर आधारित थी, यानी मनीष सिसोदिया पहले ही सत्रह से अठारह महीने हिरासत में बिता चुके हैं, इसलिए मुकदमे में देरी के आधार पर उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दे दी।
ये उनका आठवां अटेम्प्ट था, यानी और केवल इस साल की बात कर रही हूं, सात बार उनकी बेल खारिज हुई। आज honourable supreme court of India के समक्ष उनके वकीलों ने मेरिट्स पे कोई दलील नहीं दी। उनकी प्ली केवल और केवल डिले पर आधारित थी, यानी माननीय मनीष सिसोदिया जी जेल में सत्रह से 18 महीने उनकी इनकासरेशन हो चुकी थी, उनकी कैद हो चुकी थी, और इसके आधार पर डिले इन ट्रायल, क्योंकि 400 से ज्यादा विटनेसेस हैं, इसके आधार पर उनको आज बेल मिली है।